बढ़वानी में ग्रामिणों ने अनोखी डैली निकाली, यहां ग्रामिणों ने छोटी कसरावत बसाहट में पूंग्रिस समर्तिस सरपपंच और जनपर सदस्या और जिलापंचायत वाड़ एक से करन दर्बार की जीत के बाद बुल्डोजर पर डैली निकाली, मही ग्रामि उन्हें विजय जुलूस निकाला जैपुर सिकंदराबाद की ट्रेन और इटार सी प्लाटफॉर्म को बम से उडाने की धमकी दी गई जिसके बाद आरपीएफ ने स्टेशन पर चैकिंग अभ्यान चलाया है यह बड़ी खबर बम स्कॉइड की टीम भी सर्चिंग में जुटी हुई है तो नर्मदापुरम से बड़ी खबर आ रही है जैपुर सिकंदराबाद ट्रेन में भी सर्चिंग की गई है नर्मदापुरम में इटार सी प्लाटफॉर्म को बम से उडाने की धमकी मिली है इतारसी प्लैटफॉर्म को बम से उड़ाया जाएगा इस तरह की धम की सामनाई आरपी एफ निस्टेशन पर चेकिंग की है बम स्कैट की टीम भी सर्चिंग में जुटी हुई है इसके साथ साथ जैपूर सिकंदरबाद ट्रेन में सर्चिंग की गई और जैपूर से सिकंदरबाद ट्रेन जा रही थी उसमें बाथरूम से एक सिलिप में लिखा हुआ था की जो ट्रेन का कोच है एसी कोच है उसमें बम की सुचना दी गई ती तो यात्रियों ने जब इटार सी स्टेशन पर ट्रेन रुकी तो आर्पिएप को ये सुचना दी और आर्पिएप ने ततपरता दिखाते हो वहाँ पर चेकिंग शुरू की तोनों को जो हैं B1, B2 को खाली कराया गया जिसके बाद में वहाँ पर कुछ भी नहीं प्रप्ट पर ट्रेन को पूरी चेक किया जा रहा है और लेकिन ये माना जा सकता है किसी सराथी तत्वारा ये काम किया गया हो जी दन्यवाद आशिश स्पूरी जानकारी के लिए तो नर्मदापुरम से बड़ी खबर जैपुर सिकंद्राबाद ट्रेन की भी चेकिंग की जा रही है लेकिन कुछ भी माहा से नहीं मिला है भारती रेल्वे ने 36 गड़ के हजारों रेल्वे यात्रियों को बड़ी राहत दी है रेल्वे ने करीब 4 महिने से रद 27 ट्रेनों को फिर से बहाल कर दिया है इनमें 16 एक्सप्रेस और 11 पेसेंजर ट्रेने शामिल है रेल्वे ने 10 से 17 चुलाई तक भाहाल किया मार्च महिने से 36 गड़ से गुजरने वाली ट्रेनों को लगातार रद क्या जा रहा था रेल्वे ने शनिवार से कई अन्य गाड़ियां शुरू करने की बात कही थी लेकिन फिर इने भी रद करके 16 जुलाई से चलाने का अदेश दिया था करीब 4 महिने पहले रेल्वे ने 14 लोकल ट्रेनों और 22 एक्सप्रेस ट्रेनों को एक साथ रद क्या था बिल्वे के साधिश के बार ट्रेन याक्यों को जबदस परिशानी का सामना करना पड़ रहा था